सभी को राम राम जी, सनातन धर्म की जय और सभी को साधुवाद। आज पार्लियामेंट के अंदर राहुल गांधी जी बोलते हैं कि जितने भी हिंदू हैं जो अपने आप को हिंदू कहते हैं वो सब Hinsak होते हैं। यानी कि पार्लियामेंट के अंदर राहुल गांधी जी ने हिंदुओं को Hinsak कहा। बाद में अपनी बात को पूरी करने के लिए उन्होंने कहा कि मैंने सभी हिंदुओं को नहीं कहा, मैंने बीजेपी वालों को कहा, मैंने आरएसएस वालों को कहा। यानी कि अपनी तरफ से वो कुछ सर्टिफिकेट बांट रहे थे कि वो हिंदू वाला सर्टिफिकेट बांट रहे हैं सबको। लेकिन इसके ऊपर काफ़ी सारी जो है चर्चा इस समय शुरू हो चुकी है कि क्या हिंदू Hinsak हैं जो राहुल गांधी ने कहा। आज की इस तरह की स्पीच, और अभी कुछ लोग ये भी कह रहे थे कि शायद राहुल गांधी जी अब ना थोड़े से आ, अच्छी अच्छे वक्ता बन गए, अच्छी स्पीच देने शायद इस साल देंगे। लेकिन जिस तरह की उन्होंने बात की तो मुझे लगता नहीं है, क्योंकि कई सारे लोग इसके ऊपर यही टिप्पणी कर रहे हैं कि राहुल गांधी जी ने ऐसी बात क्यों कही। उसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी ये कहा कि जो बात राहुल गांधी ने सदन के अंदर कही है हिंदुओं के लिए, उनको Hinsak कहा है, ये बड़ा एक चिंता का विषय है इस तरह की बात कहना। और बाकी सारे लोगों ने भी इसके ऊपर जो है अपनी राय रखी है और इस समय पूरे सोशल मीडिया के ऊपर ये डिबेट शुरू हो चुकी है और खूब लताड़ा जा रहा है इस स्टेटमेंट को। अगर आप Twitter भी खोल के देखेंगे तो Twitter के अंदर सिर्फ और सिर्फ हर जगह यही चर्चा हो रही है और लोग जो हैं यही बोल रहे हैं कि आखिरकार राहुल गांधी को ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी। इस समय काफ़ी सारे लोग इस चीज़ को लेकर कई सारी बातें रख रहे हैं और मैं आपको बता दूं कि कई सारे पोस्ट इस समय सोशल मीडिया के ऊपर ट्रेंडिंग के ऊपर है और कई तो पोस्ट ऐसे भी हैं जिसमें ये लिखा गया है कि राहुल गांधी ने लिखा हिंदू Hinsak हैं, आज की डेट डाल के। उसके बाद राहुल गांधी जी ने 2021 में बोला था हिंदूवाद हिंदुत्ववादियों को देश से बाहर निकालना चाहिए। फिर राहुल गांधी जी ने 2014 में बोला था मंदिर जाने वाले लड़की छेड़ते हैं। ये सारे स्टेटमेंट्स हैं। फिर एक और स्टेटमेंट आया था जो कि सुशील कुमार शिंदे, जो कि पूर्व केंद्रीय गृह मंत्री रहे हैं, उन्होंने 2013 में कहा था हिंदू आतंकवादी। फिर पी चिदम्बरम साहब ने 2010 में कहा था भगवा आतंकवादी। यानी कि ये सारी स्टेटमेंट्स आज कहीं ना कहीं शेयर की जा रही है। जैसे कि अभी भी आप देखें, ये Twitter के ऊपर जिन्होंने शेयर की है उन्होंने लिखा है मोहब्बत की दुकान पे क्रॉस, हिंदू से नफरत की दुकान, तो उस पर टिक किया हुआ है। तो इस तरह के कई सारे चर्चे इस समय पूरे के पूरे सोशल मीडिया के ऊपर छाए हुए हैं और राहुल गांधी के आज के स्टेटमेंट के ऊपर काफ़ी चर्चा उठी है। अब ये बताइए कि इन्होंने किस तरह से कह दिया कि जितने भी सभी हिंदू हैं वो सब के सब जो हैं वॉयलेंट हैं, Hinsak हैं। तो ये एक बड़ा आ, मतलब सीरियस कंसर्न भी है। इसके ऊपर खुद प्रधानमंत्री जी ने भी खड़े होकर यही बोला है कि ये बात जो Rahul Gandhi ne कही है इसके ऊपर बड़ा चिंता का विषय है ये सारी बात। तो ये आपके सामने आप देख सकते हैं कि Rahul Gandhi द्वारा आज पार्लियामेंट के अंदर हिंदुओं को Hinsak कहा गया। अब आप इस बात के ऊपर क्या टिप्पणी रखना चाहते हैं, आप इस वीडियो में लिख सकते हैं। बाकी आज कांग्रेस के नेता जितने भी हमारे जम्मू के हैं, इस बात के ऊपर कोई बात नहीं कर रहा। जिनको भी फोन कर रहे हैं कोई फोन नहीं उठा रहा है, ना बात करना चाहता है, क्योंकि इस स्टेटमेंट के ऊपर क्या बात करें। आखिरकार जम्मू में ही तो वोट लेने हैं कांग्रेस ने भी, तो अगर हिंदुओं को Hinsak कहेंगे तो फिर कहां से ही वोट मिलेंगे। तो फिलहाल ये Rahul Gandhi ji ने आज कहा है। कितनी सही आपको स्टेटमेंट लगती है आप इसमें लिख सकते हैं। और एज ए हिंदू मैं तो इस स्टेटमेंट को सही समझता नहीं हूं, क्योंकि हिंदू Hinsak नहीं है। राम राम, सत्य सनातन धर्म की जय और सभी को साधुवाद।